दोस्तो मैं आज आपके लिए एक इसा दर्य नुष्का लेकर आया हूँ इस नुष्के से शरिफ अपने चेरे को दिन में दोवाद धोने सही आपका चेरे का रंग काफी गोरा हो जाएगा साथ ही आपके चेरे के दाने दाग दब्बे हमिशा के लिए रिमूव हो जाएंगे दोस्तो हम अक्सर देखते हैं कि काले रंग के व्यक्ति अपनी तुचा को गोरा करने के लिए पालर और महंगे महंगे ब्यूट्यू प्रोड़क्ट का सारा लेते हैं जो गोरा करने के बजाए काला करने का कारे करते हैं सच माने तो अपने रंग को निखारने के लिए हम घरेलू प्रयोका भी प्रयोक कर सकते हैं हमारे घर और रसोई में कई ऐसे उपाएं हैं जिनकी मदब से आप अपनी रंगत में फर्ग ला सकती हैं इसके लिए आपको ज्यादा पैसा कर्च करने की आवशक्ता नहीं है रंग उपाएं के बारे में दोस्तो हमारे द्वारा बतागे उपाएं से आप पूरी तरह से गोरे तो नहीं है सकते लेकिन हाँ एक निकली तोचा अवश्पा सकते हैं तो दोस्तो इस मुष्टे को जानने से पहले अगर आप नहीं तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर लें साथी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें दोस्तो इसके लिए आपको सबसे पहले जरूत होगी एक खाली ग्लास की आपको एक खाली ग्लास लेना है जो कि हम मेरे पाइस देख रहे हैं दोस्तो आपको इस तरीके से खाली ग्लास लेना है और एक ग्लास आपको इ पूरे इसके अंदर निचोर देना है, दोस्तों निवु का इस्तमाल काफी समय से ही और ज़िए के रूप में किया यह रहा है, सर्बत और सलाद में तो इसका इस्तमाल होता ही है, साथ ही ये कई और चीज़ों में भी कारगर साविक होता है कि आप जानती हैं कि चेरे के लिए नीवु एक प्राकर्तिक बिलीज होता है ये साइट्रिक फल हमारी तुच्छा के लिए बहुती अच्छा माना आता है आप नीवु के रस का प्रयोग डेड़ स्किन ब्लेक एट्स को साफ करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं ये खुले हुए पोर्स को ठीक करने में मदद करता है साथी चेरे को काफी गोरा चमकदार और सुंदर भी बनाता है अब इसके बाद दोस्तों आपको अगली चीज़ लेनी है वह दोस्तों विटामिन E के कैप्सुल आपको दोस्ते हैं पर एक विटामिन E का कैप्सुल लेना है ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़ी आसानी से मिल लेगा आपको इस विटामिनी के टेप्स को काट के जो है इसमें इसका जेल जो है एड़ कर देना दोस्तो इस तरीके से दोस्तो दोनों चीएं लेने के बाद में अब आपको इसमें आखरी चीज़ जो लेनी है वो है दोस्तो बेकिंग पाउडर आपको यह baking powder किसी भी किनारा अस्टूर पर बड़ी आसानी से मिल लेगा दोस्तों आपको क्या करना है इसमें थोड़ा आसा जो है baking powder एड करना है जरासा ध्यान से देखिया फिर्फ इतना सा आपको इसमें baking powder लेना है और इन तीनों चीहों को आपको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना दोस्तो दोस्तो इस नुस्ते में मैंने विटामीन E का इस्तमाल इसलिए किया है क्योंकि मार्केट में मिलने वाले लगवाख हर स्किन के प्रोड़क्ट में विटामीन E एक जरूरी सामग्री तोरपर मौझूद रहती है ऐसा इसलिए क्योंकि ये स्किन को हेल्दी बनाने के साथ साथ स्ट्रेस मास्क पिंपल्स के दाग दब्बे दूर कर ड्राइ स्किन से छुटकरा दिलाती है इन फायदों के अलावा विटामीन E में मौझूद बेदाग बनेगा आपको करना दोस्तो इस पानी को लेकर अपने चेरे को सोवे और शाम इससे अपने चेरे को आपको धोना है आपको जड़ा ज़़ा सा पानी लेकर जैसे कि दोस्तो आपको अपने एसलियों पर इतना सा थोड़ा सा पानी लेना है और इस पानी से अपने चेरे को इस पानी से धो ले इस पानी से धोने करण आपको एक शूक कि ओवे टावल से अपने चेरे को हुँचके साफ कर लेना है दोस्तो इस उपाय को करने से आपके चेरे पर काफी अच्छा時候 निखार आएगा आपका चेरा काफी गोरा चमकदार और बेद्चा बनेगा ल दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्याद आपने दोस्तों करें वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राब करें